अगर आपको नथिंग के पहले वाले फोन्स अच्छे लगे थे तो ये वाला फोन आपको बहुत ही बढ़िया लगने वाला है, क्योंकि ये बाईस हजार की प्राइस में आ जाता है और इस प्राइस रेंज में भी आपको वही same transparent design, glyph lights भी मिल जाती है। ओवरऑल पूरी नथिंग की वाइब इस फोन में आपको मिल जाती है। आज इस वीडियो में इस फोन के 40 से ज्यादा अमेजिंग फीचर्स बताने वाला हूं, साथ में पूरी डिटेल्स के साथ एक फुल review भी आपको देने वाला हूं। तो इस फोन के बारे में जो भी जानना है सारी डिटेल्स आपको इसी वीडियो में मिल जाएंगी। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं, और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन से फीचर इस फोन के अच्छे लगे। सबसे पहले इसके डिस्प्ले और Display Features की बात कर लेता हूं। इसमें आपको 6.7 इंचेस का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज वाला डिस्प्ले मिल जाता है। इस फोन में पूरे यूनिफॉर्म बेजल्स आपको दिए गए हैं जो कि बहुत ही सुंदर लगते हैं और ब्राइटनेस भी 1300 निट्स का है, तो अगर आप आउटडोर्स भी जाते हैं तो बढ़िया परफॉर्मेंस डिस्प्ले का आपको मिलता है। डिस्प्ले के कलर्स को और एनहेंस करने के लिए आपको सेटिंग्स में डिस्प्ले के अंदर एच डी आर डिस्प्ले का एक ऑप्शन दिया गया है। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो एच डी आर वीडियोस के अंदर आपका ब्राइटनेस बढ़ जाएगा और आपको बेटर कलर्स और ओवरऑल एक्सपीरियंस मिलेगा, तो इसको जरूर से एनेबल रखिए। इस फोन में एओडी आपको बाय डिफॉल्ट डिसेबल मिलता है। सेटिंग्स में अगर आप लॉक स्क्रीन में जाएंगे यहां पर आपको एओडी का ऑप्शन मिलेगा, इसको यहां पर एनेबल कर लीजिए। और इस फोन का एओडी मुझे एक्चुअली बहुत ज्यादा अच्छा लगता है क्योंकि जैसा आपको लॉक स्क्रीन पर देखने के लिए मिलता है, जो भी चीजें आपने लॉक स्क्रीन पे प्लेस की हैं सेम वैसा ही एओडी में कन्वर्ट हो जाता है। एक और नई चीज इस फोन में जो मुझे बहुत ही अच्छी लगी, इस फोन में आप एआई की मदद से वॉलपेपर्स क्रिएट कर सकते हैं। वैसे अगर आप होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन में जाएंगे, नथिंग ने वैसे भी काफी अच्छे वॉलपेपर्स आपको इस फोन में दिए हैं, लेकिन अगर आप यहां पर क्रिएट में जाएंगे वॉलपेपर स्टूडियो में तो आप यहां से चूज कर सकते हैं दो ऑप्शंस, कैसा वॉलपेपर आपको चाहिए वैसा आप फोन को बता दीजिए। उसके बाद आप क्रिएट वॉलपेपर के ऊपर टैप कर दीजिए और फोन एआई की मदद से आपको एक ब्यूटीफुल सा वॉलपेपर यहां पर क्रिएट करके दे देगा। अगर आपको अच्छा नहीं लगा तो आप इसको रिक्रिएट कर सकते हैं या फिर आप इसको डायरेक्टली वॉलपेपर भी सेटअप कर सकते हैं। इस फोन में आप फोल्डर्स और आइकन्स को भी काफी अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं। जिसके अगर आप यहां पर देखेंगे मैंने सेटिंग्स के आइकन को एनलार्ज कर रखा है। अगर मैं चाहूं तो किसी भी आइकन को होम स्क्रीन के ऊपर इस तरीके से एनलार्ज करके बड़ा कर सकता हूं। ऐसे ही अगर मैं फोल्डर्स की बात करूं तो इस तरीके से मैं उनको कस्टमाइज कर सकता हूं। अगर आप देखेंगे मैंने इस फोल्डर का जो थंबनेल है वो एक हार्ट शेप में बना दिया है। इसके ऊपर अगर मैं लॉन्ग टैप करके कस्टमाइज में जाऊंगा, यहां पर और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो मैं अपने फोल्डर के लिए सेटअप कर सकता हूं। अब इस फोन का यूआई भी बहुत खास है, उसकी भी बात करूंगा, लेकिन उससे पहले एक और खास चीज ग्लिफ लाइट्स की बात करता हूं और इसके टॉप 10 फीचर्स आपको बताता हूं। सबसे पहला फीचर आपको बताता हूं असेंशियल नोटिफिकेशंस का, जो कि मेरे हिसाब से सबसे यूजफुल फीचर है। अगर आप नोटिफिकेशंस के अंदर जाएंगे तो यहां पर आप ऐड न्यू असेंशियल कर सकते हैं। बेसिकली आपको ऐप को सिलेक्ट करना है जिसकी नोटिफिकेशन को आपको असेंशियल ऐप बनाना है उसके बाद जब भी उस ऐप का नोटिफिकेशन आपको आएगा तो ये वाला लाइट जो है ग्लिफ में वो हमेशा जगता रहेगा और आपको पता रहेगा कि किसी ना किसी असेंशियल ऐप का नोटिफिकेशन पेंडिंग है जो कि आपको देखना है। ग्लिफ इंटरफेस के अंदर अगर आप रिंगटोन्स के अंदर जाते हैं, यहाँ पर एक बहुत बढ़िया फीचर आपको ऐड ए कॉन्टैक्ट का दिया गया है। आप यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट कॉन्टैक्ट्स के लिए डिफरेंट साउंड और ग्लिफ का एनिमेशन चूज कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप अपना ग्लिफ भी कंपोज कर सकते हैं और आप बेसिकली सिर्फ ग्लिफ से पता लगा सकते हैं कि किसका कॉल आ रहा है। ग्लिफ टाइमर का भी वैसे एक बहुत यूजफुल ऑप्शन है। अगर आप टाइमर बहुत ज्यादा यूज करते हैं तो जब भी आप एक टाइमर सेटअप करेंगे तो इस तरीके से आपको ग्लिफ इंटरफेस के अंदर दिखाता रहेगा कि टाइमर जो है वो कितने टाइम का बचा है और कब तक वो खत्म होने वाला है। ऐसा ही सेम एनिमेशन आप यहाँ पर वॉल्यूम इंडिकेटर के लिए भी एनेबल कर सकते हैं। इसको बस आपको एनेबल रखना है। उसके बाद जब भी आप वॉल्यूम को कम या ज्यादा करेंगे तो यहाँ पर आप ग्लिफ इंटरफेस के अंदर भी देख पाएंगे। एक और बहुत यूजफुल फीचर मुझे इसमें ग्लिफ प्रोग्रेस का भी लगता है। अगर आपने कुछ खाना ऑर्डर किया है या फिर कोई राइड बुक की है, मतलब कि आप जोमेटो या उबर वगैरह कोई ऐप यूज कर रहे हैं, तो अगेन उसी सेम ग्लिफ के अंदर आपको उसका प्रोग्रेस दिखाता रहेगा और जैसे ही आपकी कैब या आपका खाना आपके नजदीक आता रहेगा ये पूरा फिल होता रहेगा। वैसे ग्लिफ का मेरा पर्सनल फेवरेट फीचर जो है वो है म्यूजिक विजुअलाइजेशन का। अगर आप इसको एनेबल रखते हैं और कोई भी म्यूजिक फोन के ऊपर प्ले करते हैं तो ये जो ग्लिफ लाइट्स हैं वो एक डिस्को लाइट की तरह इस तरीके से ब्लिंक करती हैं और म्यूजिक के साथ सिंक हो जाती हैं। इसमें आपको ग्लिफ कंपोजर का ऑप्शन भी मिल जाता है। अगर आप अपनी मनपसंद कोई टोन बनाना चाहते हैं या फिर ग्लिफ का इंटरफेस अपने हिसाब से सेटअप करना चाहते हैं तो वो आप इसकी मदद से रिकॉर्ड कर सकते हैं और रिकॉर्ड करने के बाद जहां भी चाहें उस पर सेटअप कर सकते हैं। वैसे अगर आप फ्लिप टू डीएनडी का फीचर यूज करते हैं तो उस फीचर को और बेहतर बनाने के लिए इस फोन में आपको फ्लिप टू ग्लिफ का ऑप्शन मिल जाता है। बेसिकली फ्लिप टू डीएनडी का ही ऑप्शन है, लेकिन जब भी आप फोन को फ्लिप करके रखेंगे डीएनडी मोड एनेबल होने के साथ साथ आपको ग्लिफ के अंदर भी इस तरीके से पता चल जाएगा कि डीएनडी मोड एनेबल हो गया है। ग्लिफ को इस फोन में आप एज ए टॉर्च भी यूज कर सकते हैं। वैसे फ्लैश भी है अगर आपको टॉर्च यूज करना है, लेकिन अगर आप टॉर्च आइकन के ऊपर लॉन्ग टैप करते हैं तो आपका ग्लिफ भी टॉर्च की तरह आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इवन जब आप कैमरा यूज कर रहे हैं उसमें भी जब आपको फ्लैश यूज करना है उस टाइम भी अगर आप चाहें तो इस ग्लिफ लाइट को as a flash light use कर सकते हैं अपने कैमरा के लिए। अब नथिंग के फोन्स की एक सबसे बड़ी खासियत इन फोन्स का यूआई है। इस फोन में आपको out of the box Nothing OS 2.5 मिलेगा जो कि Android 14 के ऊपर बेस्ड है और मतलब इतना स्मूथ ये चलता है, इतना परफेक्टली इसको डिजाइन किया गया है कि ये दिखने में भी बहुत सुंदर लगता है और जब आप डे टू डे यूज करेंगे तो ये बहुत ही स्मूथ तरीके से काम करेगा। और इसमें आपको पूरा क्लीन एक्सपीरियंस मिलता है, कोई भी ब्लोटवेयर एप्स आपको नहीं मिलेंगी, कोई भी एड्स भी आपको नहीं मिलती हैं इस फोन में। हालांकि कुछ कस्टमाइजेशन नथिंग ने किया है, कुछ Special Features आपको दे दिए हैं। नथिंग के यूआई की एक सबसे बड़ी खासियत जो है वो है विजेट्स। अगर आप होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके विजेट्स के अंदर जाएंगे तो यहां पर आपको नथिंग के स्पेशल विजेट्स मिलते हैं बहुत सारे। ये सब डॉट वाले डिजाइन के साथ आते हैं, नथिंग ने खुद डिजाइन किए हैं और एक्चुअली बहुत ज्यादा अच्छे लगते हैं। स्पेशली ये क्लोक वाले विजेट्स भी बहुत अच्छे हैं और वेदर वाले विजेट्स भी बहुत अच्छे हैं।
मुझे इनमें जो सबसे बेस्ट विजेट लगता है वो है क्विक सेटिंग्स का विजेट। बेसिकली आप किसी भी सेटिंग को भी एक विजेट बना के होम स्क्रीन के ऊपर प्लेस कर सकते हैं। जब आप इसको प्लेस करेंगे तो आपको पूछ देगा फोन कि कौन सी सेटिंग को आपको यहाँ पर प्लेस करना है। जैसे मान लीजिए मुझे क्यूआर कोड स्कैनर को यहाँ पर प्लेस करना है तो उसका एक शॉर्टकट मैं यहाँ पर प्लेस कर दूंगा और जब भी इस पर टैप करूंगा तो डायरेक्टली क्यूआर कोड स्कैनर इसमें ओपन हो जाएगा। और एक चीज जो आप में से बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा, आप इस फोन में लॉक स्क्रीन के ऊपर भी विजेट्स अप्लाई कर सकते हैं। और उससे भी बढ़िया चीज है कि यहाँ पर जो भी विजेट्स आप अप्लाई करते हैं वो ऑटोमेटिकली एओडी के ऊपर भी शो होते हैं और इन विजेट्स को आप पूरा कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप लॉक स्क्रीन सेटिंग्स में विजेट्स के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाएंगे। इवन यहाँ पर भी आपको डायरेक्टली क्विक सेटिंग सेटअप करने का ऑप्शन मिल जाता है, जिसके अगर आप यहाँ पर देखेंगे मैंने चार क्विक सेटिंग्स यहाँ पर एनेबल किया है। इस फोन में आपको फ्लोटिंग विंडोज का भी सपोर्ट दिया गया है। अगर आप किसी भी ऐप को ओपन करके रिसेंट्स विंडो में जाते हैं तो यहाँ पर टैप करके आप पॉपअप व्यू को सेलेक्ट कर सकते हैं और हर ऐप में ये काम करता है। इस तरीके से ऐप जो है वो फ्लोटिंग विंडो में ओपन हो जाता है। और एक चीज जो मुझे इस फोन में बहुत ही बढ़िया लगा, आप इस फोन में यूट्यूब और बीजीएमआई को भी पॉपअप व्यू में ओपन कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपके पास यूट्यूब प्रीमियम नहीं है तो इस तरीके से पॉपअप व्यू में ओपन कर दीजिए, जो भी वीडियो आप प्ले कर रहे हैं वो प्ले होता रहेगा बैकग्राउंड में। ऐसे ही बीजीएमआई में अगर आपको कुछ टाइम के लिए सिर्फ स्पेक्टेट करना है, आपके फ्रेंड्स खेल रहे हैं, तो आप मिनिमाइज करके अपना कुछ काम साथ में करते रह सकते हैं। इस फोन में आपको नया वाला वन हैंडेड मोड भी मिल जाता है। सेटिंग्स में अगर आप सिस्टम के अंदर जेस्चर्स के अंदर जाएंगे, यहाँ पर आपको वन हैंडेड मोड का ऑप्शन मिल जाएगा। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो इस तरीके से आप नीचे स्वाइप करके पूरी की पूरी स्क्रीन को नीचे मूव कर सकते हैं। एक तरीके से आईफोन के एक्सेसिबिलिटी जैसा ऑप्शन है और एक हाथ से यूसेज को काफी आसान बना देता है। स्टेटस बार को अगर आपको कस्टमाइज करना है तो सेटिंग्स में डिस्प्ले के अंदर स्टेटस बार के अंदर जा सकते हैं। यहाँ पर आप इंटरनेट स्पीड शो कर सकते हैं, बैटरी परसेंटेज इनेबल कर सकते हैं और इवन वाइब्रेशन वाला जो आइकन होता है वो भी यहाँ पर एनेबल कर सकते हैं। इस फोन में आपको वैसे गूगल वाला जो डायलर होता है वो मिलता है, लेकिन अगर आप सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको कॉल रिकॉर्डिंग के अंदर ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। और एक और बढ़िया चीज है कि अगर आपको वो अनाउंसमेंट नहीं सुनना है या नहीं करना है तो यहाँ पर आप प्ले ऑडियो टोन सेलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपको शॉर्टकट्स यूज करना अच्छा लगता है तो सेटिंग्स में सिस्टम के अंदर जेस्चर्स के अंदर आपको डबल प्रेस पावर बटन का एक ऑप्शन मिल जाता है। आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि जब भी डबल प्रेस करेंगे पावर बटन को क्या होगा। बहुत सारे डिफरेंट ऑप्शंस यहाँ पर हैं। आप डायरेक्टली कोई ऐप ओपन कर सकते हैं या फिर कोई एक्शन भी डायरेक्टली परफॉर्म कर सकते हैं। परफॉर्मेंस के मामले में भी ये फोन बहुत ही बढ़िया काम करता है। इस फोन में आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 7200 प्रो दिया गया है, जिसका एंटूटू स्कोर मेरे पास लगभग छह लाख साठ हजार के करीब आया है। बीजीएमआई इस फोन में आप 60 एफपीएस में खेल सकते हैं। हालांकि जब मैंने बीजीएमआई इस फोन के ऊपर ट्राई किया तो थोड़ा सा लैग होता है, थोड़ा सा ऑप्टिमाइजेशन की जरूरत है। डे टू डे लाइफ में ऐसा कोई इशू आपको नहीं मिलेगा, डे टू डे लाइफ में परफॉर्मेंस बढ़िया है। गेमिंग परफॉर्मेंस को और एनहेंस करने के लिए सेटिंग्स में सिस्टम के अंदर आपको गेम मोड का ऑप्शन भी दिया गया है। बाय डिफॉल्ट आपको गेम डैशबोर्ड डिसेबल मिलता है तो इसको यहां से एनेबल कर दीजिए। जब भी आप कोई गेम प्ले करेंगे तो इस तरीके से आपको एक गेमिंग मोड मिल जाएगा। वैसे यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस नहीं है, कुछ ऑप्शंस यहाँ पर बीजीएमआई के लिए भी सपोर्टेड नहीं है, लेकिन इसकी मदद से आप डायरेक्टली यूट्यूब पे लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं, अगर आपको स्क्रीनशॉट या स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना है उसके ऑप्शंस हैं, या फिर अगर आपको एफपीएस काउंटर एनेबल करना है तो उसका ऑप्शन दे रखा है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। गेमिंग परफॉर्मेंस को और एनहेंस करने के लिए आप सेटिंग्स में एक्सपेरिमेंटल फीचर्स के अंदर एनहेंस टच रिस्पॉन्स को भी एनेबल कर सकते हैं। बेसिकली गेम्स के अंदर आपको ज्यादा बेहतर टच का एक्सपीरियंस मिल जाएगा और ज्यादा फास्ट काम करेगा टच, तो ये भी ऑप्शन आप यूज कर सकते हैं। अब बैटरी की बात करूं तो इसमें आपको बड़ी 5000 एमएएच की बैटरी मिल जाती है, जो कि 45 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। हालांकि एक खराब चीज जो नथिंग शुरू से ही करता आ रहा है, इसके बॉक्स में आपको कोई चार्जर नहीं मिलेगा। जब आप फोन परचेस करेंगे तब आप चार्जर साथ में परचेस कर सकते हैं, तो थोड़ा आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। लॉन्ग टर्म में अगर आप चाहते हैं कि इस फोन की बैटरी ज्यादा अच्छा परफॉर्म करे तो सेटिंग्स में बैटरी के अंदर दो बढ़िया ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, बैटरी हेल्थ और स्लीप स्टैंड बाय ऑप्टिमाइजेशन का। इन दोनों को आप एनेबल रखिए। बेसिकली अगर आप रात को फोन चार्जिंग पर लगाते हैं तो फोन धीरे धीरे चार्ज होता है, जो कि बैटरी हेल्थ का ऑप्शन है, और रात के टाइम पे नेटवर्क को भी फोन थोड़ा सा लिमिट कर देता है ताकि वहां पर भी ज्यादा बैटरी यूज ना हो, तो उससे भी आपको बेहतर बैटरी परफॉर्मेंस मिल जाता है। नेटवर्क एंड सिक्योरिटी की बात करें तो ये एक 5G phone है। अगर आप 4G भी यूज करते हैं तो 4G plus carrier aggregation का सपोर्ट भी बढ़िया आपको मिल जाता है और काफी सारे अच्छे सिक्योरिटी रिलेटेड फीचर्स भी इस फोन में आपको दे रखे हैं। इस फोन में आप वाईफाई टेथरिंग का फीचर भी यूज कर सकते हैं, मतलब कि जब आपका वाईफाई ऑन है, अगर आप हॉटस्पॉट को ऑन करते हैं तो आपका वाईफाई बंद नहीं होता, बल्कि इस हॉटस्पॉट की मदद से आप अपने वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं। सेटिंग्स में अगर आप ऐप्स के अंदर जाते हैं तो आपको ऐप लॉकर का ऑप्शन भी मिल जाता है, तो कोई थर्ड पार्टी ऐप की आपको जरूरत नहीं है। आपको बस यहां से सिलेक्ट कर देना है कि किस किस ऐप को आपको लॉक करना है और फोन का जो पासवर्ड है या फिंगरप्रिंट अनलॉक है वही सेम चीजें इस ऐप लॉक के ऊपर भी काम करेंगी। अब फाइनली अगर मैं कैमरास की बात करूं तो पीछे आपको दो रियर कैमरास मिल जाते हैं। एक आपका नॉर्मल 50 मेगापिक्सल का कैमरा है और दूसरा आपका अल्ट्रा वाइड भी 50 मेगापिक्सल का कैमरा है और फ्रंट में भी इसमें आपको 32 मेगापिक्सल का कैमरा दे रखा है। डायरेक्टली कुछ कैमरा सैंपल्स आपको दिखाता हूं। अगर आप बहुत अच्छी लाइटिंग में फोटोज कैप्चर करेंगे तो ठीक ठाक फोटोज आ जाती हैं। वैसे ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस का मुझे प्राइस के हिसाब से थोड़ा सा एवरेज लगा, थोड़ी सी इंप्रूवमेंट की वहां पर भी जरूरत है। कैमरा ऐप में फोटोज के लिए एक बहुत बढ़िया ऑप्शन आपको मिल जाता है मोशन फोटोज का। जैसे आईफोन में लाइव फोटोज होती हैं वैसे ही इस फोन में भी आप लाइव फोटोज कैप्चर कर सकते हैं। बेसिकली जब भी आप एक फोटो कैप्चर करेंगे तो इस तरीके से कुछ मोशन भी उसमें कैप्चर हो जाएगा। इस फोन में अगर आप वीडियो शूट करते हैं तो वीडियोस के लिए भी बहुत बढ़िया ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, जिसके एचडीआर वीडियो कैप्चर करने का इस फोन में ऑप्शन है। उसी के साथ आप एक्शन मोड में भी वीडियोस कैप्चर कर सकते हैं, जिसमें आपको बहुत बेहतर स्टेबिलिटी मिल जाती है। स्लो मोशन वीडियोस का ऑप्शन भी आपको दिया गया है, हालांकि सिर्फ रियर कैमरा से आप स्लो मोशन वीडियोस बना सकते हैं और maximum full H D one twenty F P S का ही ऑप्शन है, जिसको आप चेंज नहीं कर सकते। अगर आप मोर मोड्स के अंदर जाएंगे तो आपको यहाँ पर एक्सपर्ट मोड का ऑप्शन भी मिल जाएगा। बेसिकली प्रो मोड अगर आपको यूज करना है तो वो इसकी मदद से आप कर सकते हैं और नॉर्मल और अल्ट्रा वाइड कैमरा दोनों के लिए आप इसको यूज कर सकते हैं। हालांकि वीडियोस के लिए या फ्रंट कैमरा के लिए इसका यूज आप नहीं कर सकते हैं। और एक और फीचर जो मुझे बहुत यूजफुल लगता है, जब आप फोटो मोड में हैं, अगर आप शटर बटन को लॉन्ग प्रेस करते हैं तो इस तरीके से आप वीडियो कैप्चर करना शुरू कर सकते हैं और इधर इसको स्क्रॉल करेंगे तो ये लॉक हो जाएगा, मतलब वीडियो कैप्चर होता रहेगा। और ये लॉन्ग प्रेस से आपको वीडियो शूट करनी है या बर्स्ट फोटोज कैप्चर करनी है उसको भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ पर आपको press and hold shutter button का ऑप्शन दे रखा है। बाकी कुछ और भी चीजें हैं जिसके बारे में हमने पूरी वीडियो में बात नहीं किया, जिसके इसमें डुअल स्पीकर्स आपको मिल जाते हैं। हालांकि ऊपर डेडिकेटेड स्पीकर नहीं है, लेकिन इस फोन के स्पीकर्स की क्वालिटी मुझे काफी ज्यादा अच्छी लगी। इस फोन में आपको एनएफसी का सपोर्ट भी मिल जाता है। और एक चीज ध्यान रखिएगा कि कोई भी मेमोरी एक्सटेंशन के लिए सूट नहीं है, मेमोरी कार्ड इसमें नहीं लगा सकते। तो जब आप परचेस करेंगे उतना ही स्टोरेज परचेस कीजिए जितनी आपको जरूरत है। बाकी अगर आपको कुछ और जानना है इस फोन के बारे में तो नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। ये वीडियो कैसा लगा ये भी आप नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और जोन सा भी फीचर आपको सबसे ज्यादा अच्छा लगा वो भी बताइए नीचे कमेंट्स में। और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।